स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। इस वीडियो में बताऊंगा love idhar udhar drama के बारे में और क्यों इस ड्रामा में Ayesha के कैरेक्टर को एंड कर दिया गया, इसके बारे में जानने के लिए वीडियो में अंत तक बने रहिए। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। Cati kati ask एक रोमांटिक कॉमेडी ड्रामा है जो 2020 में टेलीकास्ट हुआ था और ओरिजिनली इस शो के 16 एपिसोड्स टर्की में टेलीकास्ट हुए हैं। और यह ड्रामा जब उर्दू डबिंग में love idhar udhar नेम से टेलीकास्ट हुआ तो ऑडियंस ने इस शो की स्टोरी लाइन, इनके कैरेक्टर्स और इन सभी के बीच की केमिस्ट्री देख के इस शो को बहुत पसंद किया। पर आपको सुन के ये हैरानी हो सकती है क्योंकि ये ड्रामा टर्की में कुछ खास नहीं चला। Cati kati ask के टेलीकास्ट होने के दौरान इस शो को लो रेटिंग मिलने की वजह से इस शो के मेकर्स ने स्टोरी को और ज्यादा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए छह स्क्रिप्ट राइटर्स को हायर किया और इस ड्रामा की शूटिंग के दौरान तीन डायरेक्टर्स भी चेंज हुए। पर फिर भी लो रेटिंग आने की वजह से मेकर्स ने टीवी पर शो की ब्रॉडकास्टिंग डे और टाइमिंग को चेंज किया, जिसके बाद यह ड्रामा वीकेंड्स पर टेलीकास्ट होने लगा। पर फिर भी सेम सिचुएशन होने की वजह से लास्ट में इल्जाम Ayesha का कैरेक्टर प्ले करने वाली एक्ट्रेस Ezgi Şenler पर लगा दिया गया, क्योंकि ऑडियंस ने एज़गी को क्रिटिसाइज किया कि वो furkan andıç के साथ सूट नहीं कर रही हैं और इन दोनों की केमिस्ट्री कुछ खास नहीं जम रही। और ऐसा ही शो के मेकर्स को भी लगा, जिसकी वजह से इस शो के मेकर्स ने बहुत पहले ही एज़गी को इस शो से निकालने का प्लान बना लिया था। पर क्योंकि वो मेन लीड प्ले कर रही थी, इसकी वजह से एज़गी को डायरेक्ट रिप्लेस नहीं कर सकते थे। इसकी वजह से मेकर्स ने Ayesha के कैरेक्टर को एंड करने के लिए एक प्रॉपर स्टोरी लिखी जिसमें वो अपनी माँ के साथ वापस चली जाती है, जिसके बाद Atish बहुत ज्यादा टूट जाता है, पर शीरीन उसके लाइफ में आती है और साथ ही वो बहुत बड़ी मुसीबतें भी अपने साथ लाती है। और इसी से इस शो की स्टोरी और कंटिन्यू होने वाली थी। और सेलिन शिखारजी, जिन्होंने शीरीन का कैरेक्टर प्ले किया है, वो furkan andıç की बेस्ट फ्रेंड है और दोनों ने एक साथ कचाक गिलिनलार ड्रामा में काम किया है। और furkan andıç ने ही सेलिन को शीरीन का कैरेक्टर प्ले करने के लिए कन्विंस किया था, पर लगातार लो रेटिंग मिलने की वजह से इस शो को 16 एपिसोड्स के साथ खत्म कर दिया गया। वहीं Ezgi Şenler ने जब यह शो छोड़ा था तब वो बहुत ज्यादा दुखी हो गई थी। और ज्यादातर ऐसा ही होता है, टर्की में जो ड्रामास लो रेटिंग की वजह से कम एपिसोड्स में ही खत्म हो जाते हैं, वही ड्रामास फॉरेन कंट्रीज में बहुत पॉपुलर हो जाते हैं। एग्जाम्पल के लिए आप देख सकते हैं अश्क लफ्तन अल्लामास, डेलूने, सोलियनिम, बेयनलिश जैसे बहुत सारे ड्रामास हैं। और इसके अपोजिट में कुछ ऐसे ड्रामास भी हैं जो टर्की में तो बहुत ज्यादा पॉपुलर हुए पर यहाँ कुछ खास नहीं चल पाए, जैसे कि एनी जेलन जो न्यू ब्राइड नेम से अवेलेबल था और कदिन ड्रामा जो विमेन नेम से अवेलेबल था। उन ड्रामास को एमएक्स प्लेयर से सिर्फ इसलिए हटाया गया कि उन शोज को और ज्यादा ऑडियंस नहीं देख रही थी। वैसे आपका इस बारे में क्या कहना है उसे comment करके जरूर बताइए। क्या Ayesha का कैरेक्टर एंड करना जरूरी था और आप Atish और Ayesha को पसंद करते हैं या फिर Demir और yasmine को? Comment में जरूर बताइए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.